Hello friends, welcome to SF education. आज की वीडियो में हम करंट अफेयर थ्रू MCQs की सीरीज़ में एटीन्थ ऑफ नाइनटीन एटीन्थ और नाइनटीन्थ अगस्त के करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। तो जो भी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इसके रिगार्डिंग जो भी लेटेस्ट और न्यू अपडेट्स हैं वीडियो की वो आपको मिलती रहें। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज हम इस वीडियो में The Hindu और जो PIB की न्यूज़ है उनके उनकी इंपॉर्टेंट न्यूज़ को फाइंड आउट करके उनमें से टेन इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को बनाए हैं और, और भी जो अदर हमारे न्यूज़पेपर्स हैं उनमें से न्यूज़ को मर्ज किया गया है। तो देखिए वीडियो को स्किप नहीं करिएगा, पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा ताकि अच्छे तरीके से आपको यहाँ पे क्वेश्चन समझ में आ सके और उसका उसका एक्सप्लेनेशन भी अच्छे तरीके से समझ में आ सके। ठीक है, और अब मार्किंग स्कीम के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। मार्किंग स्कीम जो हमने रखी है तो वो ये है कि आपको टेन में से कम से कम छः क्वेश्चन सही करना है। उसमें से क्या होगा, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं उसमें अगर आप टेन आउट ऑफ सिक्स के फेज़ में फॉल आउट करते हैं, मतलब दस में से छः क्वेश्चन को सही करते हैं, तो वहाँ पर आपकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी बढ़ जाती है उस एग्ज़ाम को क्रॉस करने के लिए। और अगर हम UPSC की बात करते हैं तो अगर आप टेन आउट ऑफ सिक्स के फेज़ में मेरे हर भी किसी भी MCQs की सीरीज़ में वहाँ पर फॉल करते हैं तो एक प्रोबेबिलिटी और काफ़ी ज़्यादा एक मतलब एक बोल सकते हैं प्रोबेबिलिटी इतनी बढ़ जाती है कि आप उस एग्ज़ाम को अच्छे तरीके से क्रैक कर सको। क्योंकि अभी तक जो UPSC का कट ऑफ है वो वन ट्वेंटी के ऊपर नहीं गया है। तो यहाँ से ये रहता है कि टेन आउट ऑफ सिक्स के फेज़ में रहने से कि आप वन ट्वेंटी अगर प्लस रहते हैं, वन ट्वेंटी के नियर रहते हैं, तो आप अच्छे तरीके से उसको क्लियर कर जाएंगे। ठीक है, वहाँ पर हमको केवल एक पास आउट ही होना पड़ता है प्रीलिम्स के लिए, क्योंकि जो सारी तैयारी होती है वो हम मेन्स के लिए करते हैं। तो हम वीडियो में मेन्स के लिए भी डिस्कस करते हैं अच्छे तरीके से, इसीलिए एक्सप्लेनेशन को मैं बोलता हूँ डीप पे सुनिए, और जो भी इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को आप डाउनलोड करके रख लीजिए ताकि आपको अच्छे तरीके से इसके बारे में नॉलेज मिल जाएगी। कुछ समय बाद हम थोड़ा अभी हमारा प्रोग्रेस चल रही है, मैं पीडीएफ की तैयारी भी आपके लिए करूँगा ताकि फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको फ्री डे प्रोवाइड कराई जा सके। ठीक है, इसीलिए पूरा वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलो ठीक है, आज के फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, in which of the case was India involve in the permanent court of arbitration. देखिए अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, क्योंकि हमारा एक साउथ इंडिया का केस है उसके कारण जिसमें दो फिशरमैन की डेथ हो गई थी। इसके रिगार्डिंग भी मैंने एक क्वेश्चन इसके पहले भी बनाया था, तो वो थोड़ा सा अलग है और ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, इसीलिए हमको यहाँ पे पता चल जाएगा। अगर आपने वो क्वेश्चन मेरा ध्यान से देखा होगा तो इसका आंसर करना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। ठीक है, चलो तो पहले स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, फिर इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट स्टे, स्टेट, स्टेटमेंट है the Enrica Lexie India versus Italy case, तो क्या ये court permanent court of arbitration में चल रहा है। सेकंड है Bay of Bengal maritime boundary India versus Bangladesh case. Third है Kulbhushan Jadhav India versus Pakistan case. तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन है, option A one and two, option B two and three, option C one and three and option D all of the above. Video को पॉज करिए एंड बताइए, फिर इसके बारे में डिस्कस करते हैं।
चलो देख लेते हैं इसका जो राइट आंसर क्या है। इसका जो यहाँ पे राइट आंसर है ये आपका ऑप्शन ए है। ऑप्शन ए मतलब आपका वन एंड टू स्टेटमेंट, मतलब फर्स्ट है जो Enrica Lexie India versus Italy case है, यही केस अभी साउथ इंडिया में जो केरला वाला रीजन है आपका, ठीक है, केरला वाला रीजन है, वहाँ पे 2011 में, याद रखना है, सन भी याद कभी कभी पूछ लिया जाता है, तो 2011 में इटली के दो वहाँ के जो ब्यूरोक्रेट्स थे उन्होंने हमारे यहाँ के दो फिशरमैन को गोली मार दी थी, जिसके इसके हिसाब से ये केस चलने लगा था। इस केस का नाम था Enrica Lexie India versus Italy case, ठीक है। तो इसी में भी कंपनसेशन की बात चल रही है और उनके जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनको हमारी कंट्री में लाने की सज़ा के लिए बात चली है, बट ये अभी सुप्रीम कोर्ट से इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा बैंड हो चुका है, मतलब बेयर्ड कर दिया गया है इसको कि वहाँ के जो जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो यहाँ पे नहीं आएंगे, उसके बजाय हम क्या करेंगे, आपको कंपनसेशन प्रोवाइड करा देंगे। तो इसलिए ये न्यूज़ में था। सेकंड है Bay of Bengal maritime boundary India versus Bangladesh, तो ये भी केस सही है, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। थर्ड है कुलभूषण यादव इंडिया वर्सेस पाकिस्तान। तो अगर आप लंबे समय से न्यूज़ को देख रहे हैं तो याद होगा कि कुलभूषण यादव जो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान केस है ये कोई मैरिटाइम केस नहीं है, ठीक है, तो ये बाउंड्री केस है। क्या हुआ था कुछ समय पहले कुलभूषण यादव को वो ईरान से, ठीक है, ईरान से पकड़ लिया गया था, लेकिन फिर भी जो पाकिस्तान ने क्लेम किया था कि उनके यहाँ का जो बलूचिस्तान वाला जो रीजन है वहाँ से इनको पकड़ा गया क्योंकि ये वहाँ पे स्पाई का काम कर रहे थे, ठीक है, जासूस का काम कर रहे थे इसलिए, बट ऐसा नहीं था। फिर भी जो वियना कन्वेंशन की जो ट्रीटी है उसके अकॉर्डिंग हम इनको वापस ला रहे हैं, बट वो इस इस चीज़ के लिए मान नहीं रहे हैं, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। तो सेकंड क्वेश्चन आपका हो गया, जो थर्ड वो आपकी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट हो गई और फर्स्ट टू सही हो गई, ठीक है। अब जो कुलभूषण यादव वाला जो केस है, ये जो केस चल रहा है ये आपका परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में नहीं है, ये आपका जो ये जो केस चल रहा है ये आपका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो आईसीजी है वहाँ पे ये चल रहा है, ठीक है। अब परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ लोकेट करता है, इसका हेडक्वार्टर आपका नीदरलैंड हेग में लोकेट करता है, ठीक है, याद रखना है। अब आप मुझे ऑप्शन को कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जो हेडक्वार्टर है ये किस कंट्री में लोकेट करता है, ठीक है, ये आपके लिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Next question is which of the following freedom fighter was were deported to cellular jail Andaman and Nicobar island, ठीक है। तो अभी रिसेंटली क्या किया गया है, जो हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स हैं इनके लिए अभी इनकी जन्मतिथि इनकी मनाई जा रही है, तो उसी के अगर रिगार्डिंग ये क्वेश्चन है कि जो अंडमान निकोबार में जो सेलुलर जेल है उसमें कौन कौन से जो फ्रीडम फाइटर है वो इससे एसोसिएट करते हैं। फर्स्ट है बर-, बरिंदर कुमार घोष, सेकंड है फैजल हक खैरब, खैरबदी, थर्ड है बटुकेश्वर दत्त। एंड आपके ऑप्शंस हैं option A one and two, option B two and three, option C one and three and option D all of the above. Video को पॉज करिए एंड बताइए, फिर इसके बारे में डिस्कस करते हैं।
चलो देख लेते राइट आंसर क्या है। इसके रिगार्डिंग जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी है, मतलब बारीन्द्र कुमार घोष ये रोके मतलब सेलुलर जेल से एसोसिएट थे। सेकंड आपका फैजले हक खैराबादी, ये भी उन्हीं से एसोसिएट करती इसी जेल से। और थर्ड आपका बटुकेश्वर दत्त, ये भी इसी अंडमान निकोबार में जो लोग जो जेल है सेलुलर जेल, इसी से रिलेट करते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट था, फ्रीडम फाइटर के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो याद रखना है, ठीक है। और सेलुलर जेल कहाँ लोकेट करता है, तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में लोकेट करता है, ये भी याद रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब ये न्यूज़ में क्यों था थोड़ा सा इसके बारे में समझ लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में जाने के पहले 16 अगस्त को क्या किया गया है, नेशनल मेमोरियल, जिसको cellular, it is called cellular because it was constructed to host only individual cells for the purpose of solitary confinement, ठीक है। अब इसको ये जो सेलुलर जेल है ना, इसको सेलुलर बोला जाता था क्योंकि इसको जो 16 अगस्त को हमने national memorial, national memorial day अभी मनाया है ना 16 अगस्त को, उसी के अकॉर्डिंग क्या है कि इसको हम पहले क्या बोलते थे, सेलुलर बोलते थे। क्यों बोला जाता था, क्योंकि it was constructed to host only individual cell, ये यहाँ पे केवल इंडिविजुअल लोगों को ही रखा जाता था, ठीक है। मतलब एक करके एक, मतलब काफ़ी बहुत ही ज़्यादा ना एग्रीव्ड कंडीशन में लोगों को यहाँ पे रखा जाता था। तो ये काफ़ी प्लाइट, प्लाइट आप सुना ना, प्लाइट मतलब दुर्दशा हो जाती है, उस तरीके की कंडीशन में यहाँ पे लोग को रखा जाता था, इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे फ्रीडम फाइटर को पूरा रिमेंबर करने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement regarding the SARS CoV two. तो जो कोविड नाइन्टीन चल रहा है उसी से रिलेटेड है ये। चलिए इतनी तो मैंने आपको हिंट दे दी है, तो अब आपको बताना कि इसके रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है it is a DNA, जिसको आप डाईऑक्स डाईऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड कहते हैं वायरस, तो क्या ये ये डीएनए वायरस है। सेकंड है it enter human cells by its spike proteins binding to the ACE two receptors, कि ये एंटर करता है ह्यूमन सेल्स के अंदर किसके द्वारा, स्पाइक प्रोटीन्स के द्वारा, जो बाइंडिंग कर लेती है एस टू रिसेप्टर्स को। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन है only one, only two, both one and two and either one not two. Video को पॉज करिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी है। ऑप्शन बी मतलब जो टू स्टेटमेंट है ये बिल्कुल करेक्ट है। ये डीएनए वायरस नहीं है, ये आपका आरएनए वायरस है, ठीक है। पूछा जाएगा इस तरीके का, देखिए UPSC डायरेक्टली इसी तरीके से स्टेटमेंट पूछती है कि वो डीएनए और आरएनए में आपको कंफ्यूज कर देगी कि किस तरीके का, क्योंकि आप इतना डीप में पढ़ाई नहीं करते हैं, ठीक है, कि डीएनए है आरएनए है। ऊपर ऊपर का मैं सुनने के सार्स कोव टू क्या है, ये एक वायरस है, लेकिन किस टाइप का वायरस है, it is a like a DNA not, it is a RNA virus, ठीक है। ये डाईऑक्सी राइबोन्यूक्लिक वायरस नहीं है, ये राइबोन्यूक्लिक एसिड वायरस है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। सेकंड जो स्टेटमेंट ये बिल्कुल करेक्ट दी गई है।
कि ये जो एंटर करता है ह्यूमन सेल्स के अंदर किसके द्वारा, जो स्पाइक प्रोटीन्स होते हैं जो बाइंडिंग कर लेती है किसको, टू द एस रिसेप्टर्स को, ठीक है, उसके जरिए। तो इस तरीके से ये वर्क करता है। और जो सार्स कोव टू है ये हैज़ अ स्पाइक प्रोटीन जो बाइंड करता है किसके साथ, जो आपका एस टू है, एस टू के साथ, मतलब जिसको क्या बोलते हैं, angiotensin converting enzyme two on cell membranes in human body, जो ह्यूमन बॉडी की होती है, इन इनको बाइंड कर लेता है, जिसके कारण क्या हो जाता है, जो हमारा रेसि-, रेसिपेटरी सिस्टम होता है वो धीरे धीरे ख़राब होने लगता है और फिर हमारी मृत्यु हो जाती है। तो इस तरीके से ये वर्क करता है, ठीक है। तो ये याद रखना है, ये आरएनए वायरस है, ये भी याद रखना है कि ये positive sense single standard RNA virus है। कैसा है, सिंगल स्टैंडर्ड। तो वहाँ पर कहीं आपको डबल स्टैंडर्ड लिख के दे देंगे, तो याद रखना सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इस तरीके का कुछ दिखता है, यहाँ पे आप अच्छे तरीके से देख सकते हो। चलिए फोर्थ क्वेश्चन है, which of the following is or are initiative for the tribal population of India by ministry of tribal affair. तो जो ट्राइबल पॉपुलेशन हमारे इंडिया की, इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर ने यहाँ पे कुछ इनिशिएटिव दिए हैं, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन से इनिशिएटिव करेक्टली मैच हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर से एसोसिएट करते हैं। फर्स्ट है गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स, जो गोल है क्या मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर का इनिशिएटिव है। सेकंड है स्वास्थ्य health and nutrition portal. Third है स्वामित्व स्कीम। एंड आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। ऑप्शंस हैं option A one and two, option B two and three, option C one and three and option D all of the above. Video को पॉज करिए एंड बताइए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। देखिए गोइंग जो है ये एक गोइंग ऑनलाइन एज लीडर बिल्कुल करेक्ट है, ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स का इनिशिएटिव है। सेकंड है स्वास्थ्य, स्वास्थ्य अभी मैंने कुछ समय पहले इसके बारे में बताया था, ये हेल्थ और न्यूट्रिशन पोर्टल है। अभी इसको कौन कर, वर्क कर रहा है इसके ऊपर, इसके ऊपर नीति आयोग, और किसके साथ मिलकर वर्क कर रही है, तो ये भी याद रखना है, ये नैसकॉम, ठीक है, नैसकॉम इसके साथ मिलके ये वर्क कर रहा है, ठीक है, स्वास्थ्य के लिए। अब स्वामित्व जो स्कीम है ये गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। स्वामित्व स्कीम किसकी है, ये रूरल जो आपके, जो मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज है ना उसका इनिशिएटिव है, ना कि किसका है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर का। तो जो राइट आंसर हो जाता है ये ऑप्शन ए हो जाएगा, मतलब वन एंड टू आपका राइट आंसर है, थर्ड स्टेटमेंट गलत है। तो जो तीसरी स्टेटमेंट गलत है, ये जो स्वामित्व है इसका जो फुल फॉर्म है इसको हम क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं survey of village and mapping with improve technology in village areas, ठीक है, कि सर्वे करना विलेज का और मैपिंग करना उसकी, ताकि इम्प्रो इम्प्रोवाइज की जा सके टेक्नोलॉजी किसके अंदर, विलेज एरियाज में। जो स्कीम की स्कीम मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज की स्कीम है, तो ये याद रखना है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is which of the following is correctly match. तो यहाँ पे ये ज्योग्राफी रिलेटेड क्वेश्चन है, बताना कौन सा आपकी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट है डेथ वैली क्या जॉर्डन में लोकेट करती है। सेकंड टकला मकान डेजर्ट क्या चाइना में लोकेट करता है। एंड थर्ड है दस्ते लुत ईरान क्या ईरान में लोकेट करता है। ऑप्शंस हैं one and two, option B two and three, option C one and three and option D all of the above. Video को पॉज करिए बताइए, फिर इसके बारे में डिस्कस करते हैं।
चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी है, मतलब जो डेथ वैली है आपकी जॉर्डन में ही लोकेट करती है, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। थोड़ा सा आप इसके बारे में सुना भी होगा, डेथ वैली जॉर्डन से रिलेट करती है। टकला मकान डेजर्ट ये चाइना में है और दसते लुत ये ईरान से लोकेट, थोड़ा सा चाइ ये ईरानियन नेम भी है, तो इस तरीके से आप थोड़ा सा मतलब एक प्रकार से इसको एसोसिएट करके ऐड करके जोड़ के आप अपने तरीके से इसको देख सकते हैं। तो ये तीनों स्टेटमेंट आपकी करेक्ट होने के कारण आंसर डी हो जाता है। इसकी लोकेशन थोड़ा सा देख लीजिए, ये देखिए यहाँ पे और भी इनको अलग अलग नाम से जाना जाता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। सॉरी थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था। यहाँ पे देख लो, ये इधर वाला जो ऊपर वाला एरिया, ठीक है, यहाँ पे जॉर्डन लोग, मतलब ये आपका इधर एक अलग, एक इधर पे हो गया आपका, ये हो गया आपका कौन सा, ये ईरान के अंदर हो गया, ये टकला मकान डेजर्ट यहाँ पे हो जाता है आपका, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट अलग है, ये आपकी क्वींस क्वींस आइलैंड ऑस्ट्रेलिया में लोकेट करता है, ये डेथ वैली यूएसए में लोकेट करती है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। सॉरी आई थिंक यहाँ पे option was one is incorrectly match है। डेथ वैली आपकी लोकेट करती कहाँ पे, ये यूएसए में लोकेट करती है, ठीक है, ये याद रखना है, ये वहाँ पे गलत दिया हुआ है। जो राइट आंसर है वहाँ पे ये ऑप्शन आपका बी है। टकला मकान जो डेजर्ट है ये कहाँ पे लोकेट करता है, ये ये आपका चाइना में लोकेट करता है, और जो आपकी जो दसते लुत है ये आपका ईरान में लोकेट करता है, ठीक है, तो याद रखना है। फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, एक सेकेंड, ठीक है। तो जो डेथ वैली है ये जॉर्डन में नहीं, ये यूएसए में लोकेट करती है। टकला मकान डेजर्ट चाइना में लोकेट करता है और दशते लुत ये ईरान में लोकेट करता है। तो आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, याद रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is national capital territory of Delhi, ठीक है, जो आपकी एनसीटी है दिल्ली जिसको कहा जाता है, इसके ऊपर दो स्टेटमेंट दिए हैं, बताना कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है the council of ministers of NCT of Delhi can not have more than ten percent of the total number of member in the legislative assembly, कि जो नेशनल काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री होती है जिसको एनसीटी की जो दिल्ली में है, वो टेन परसेंट से ज़्यादा वहाँ पे टोटल मेंबर जो उसकी लेजिस्लेटिव असेंबली के हैं उससे ज़्यादा वहाँ पे नहीं हो सकते हैं। मतलब जो काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री होती है उसमें एनसीटी जो दिल्ली है उसमें टेन मेंबर से ज़्यादा, मतलब टेन परसेंट ऑफ मेंबर से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, ठीक है। सेकंड है the ministers are appointed by the president on the advice of the chief minister and hold office during the pleasure of the president, कि जो यहाँ पे मिनिस्टर होते हैं उसको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, और जो एडवाइस किसकी होती है, चीफ मिनिस्टर की एडवाइस पे इनको रखा जाता है, जो ऑफिस को होल्ड करते हैं during the pleasure of the president, जो केवल प्रेसिडेंट के प्लेजर तक ही ये रहते हैं। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन ए है one only, option B two only, option C both one and two, and option D neither one nor two. Video को पॉज करिए, बताइए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में।
चलो देख लेते हैं, समझ लेते हैं पहले इसके बारे में। जो आपकी नेशनल कैपिटल ऑफ दिल्ली है, सॉरी जो दिल्ली है, इसमें जो एज पर द जो स्पेशल प्रोविजन है एनसीटी का, ठीक है, आर्टिकल कौन सा है, article two thirty nine double A है। ये कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया था, जिसके अकॉर्डिंग जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है इसमें 10% से ज़्यादा जो लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर होते हैं वो नहीं हो सकते हैं। और सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी करेक्ट है, क्योंकि जो एनसीटी है इसमें जो इनके जो चीफ मिनिस्टर की एडवाइस पर ही प्रेसिडेंट क्या करते हैं, इनके मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं, ठीक है। तो chief minister of NCT of Delhi ये अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा, ठीक है, ये याद रखना है। और जो अदर मिनिस्टर्स होते हैं वो अपॉइंटेड किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा on the advice of chief minister, ठीक है। ये भी याद रखना है कि चीफ मिनिस्टर भी प्रेसिडेंट इनको अपॉइंट करता है और जो अदर इसके जो मिनिस्टर होते हैं वो चीफ मिनिस्टर के एडवाइस के साथ कौन अपॉइंट करता है, तो प्रेसिडेंट ही उनको एडवाइस, उनको अपॉइंट करता है, ठीक है, ये भी याद रखना है। और जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है shall be collectively responsible to the legislative assembly, बहुत इंपॉर्टेंट होता है और कितने बार एग्जाम में पूछ चुका है कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री होती है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, तो वो लेजिस्लेटिव असेंबली जो लॉ बनाती है हमारे उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबल होती हैं। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे, जो राइट आंसर हो जाएगा यह हो जाएगा ऑप्शन सी, मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट और सेकंड स्टेटमेंट आपकी दोनों करेक्ट होने के कारण आंसर हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Next question is what is sunrise industry. तो सनराइज इंडस्ट्री किससे रिलेटेड है? ऑप्शन ए है industry with potential for substantial and rapid growth. जो इंडस्ट्री है वो पोटेंशियल एक ग्रोथ चाहिए उसमें, एक रैपिड ग्रोथ चाहिए किसके साथ, एक पोटेंशियल के साथ। सेकंड है industry having major big capital, कि इंडस्ट्री के पास काफ़ी बिग कैपिटल्स हैं। Big capital investment on solar power, की industry having major big capital investment on solar power, की सोलर पावर के ऊपर जो इंडस्ट्री है वो काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगी, ठीक है। थर्ड है industry heavily reliant on foreign capital, industry काफ़ी ज़्यादा निर्भर है किसके ऊपर, फॉरेन कैपिटल के ऊपर। ऑप्शन डी है industry completely reliant on domestic capital, की इंडस्ट्री कंप्लीटली किसके ऊपर रिलायंट है, डोमेस्टिक कैपिटल के ऊपर। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, वीडियो को पॉज करके बताइए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलिए देख लेते हैं। इस तरह की जो टिपिकल स्टेटमेंट्स होती है ना, जो फैक्चुअल क्वेश्चंस होते हैं, डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जाते हैं UPSC के द्वारा, तो आपको पता होना चाहिए कि सनराइज इंडस्ट्री किससे रिलेट करती है। तो ये ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाता है कि जो industry with potential for substantial and rapid growth, कि इंडस्ट्री पोटेंशियल के लिए सब्सटेंशियल और जो रैपिड ग्रोथ चाहिए उसके लिए, तो सनराइज इंडस्ट्री के द्वारा ही ये इनको मिलेगा। तो जो राइट आंसर हो जाता है ये ऑप्शन ए कि industry with potential for substantial and rapid growth, ठीक है। तो पोटेंशियल के साथ अगर इंडस्ट्री को ग्रोथ करना है, रैपिड ग्रोथ करना है, तो सब्सटेंशियल वैल्यूज के साथ ऐड होनी चाहिए, ठीक है, ये याद रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Next question is which of the following law prescribe minimum age for marriage in India, कि मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए मैरिज इंडिया के लिए। तो इनमें से जो एक्ट बताए गए हैं तो इनमें कौन कौन से जो आपके प्रोविज़न दिए गए हैं, ये आपको बताना है। ऑप्शन जो आपका स्टेटमेंट वन है ये है prohibition of child marriage act 2006, क्या ये मिनिमम एज फॉर चाइल्ड से रिलेट करता है। सेकंड है स्पेशल मैरिज एक्ट 1954, क्या इसमें कोई ऐसे ए, मतलब ऐसी कोई इंपॉर्टेंट थिंग बताई गई है एज के बारे में। ऑप्शन थ्री है हिंदू मैरिज एक्ट 1955, क्या इसमें कोई एज के बारे में बताया गया है। सो जो आपके ऑप्शंस हैं, option A one and two, option B two and three, option C one and three and option D all of the above. Video को पॉज करिए एंड बताइए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर आपका ऑप्शन डी है, ठीक है, कि जो prohibition of child marriage act है नाइन टू थाउजेंड सिक्स का, इसमें भी मिनिमम एज फॉर मैरिज के लिए बताया गया है। स्पेशल मैरिज एक्ट और जो हिंदू मैरिज एक्ट है, इन दोनों में भी दिया गया है आपका मैरिज से रिलेटेड एज। आप देख लेते हैं कि एज क्या क्या है, ठीक है। आंसर तो डी हो गया। एज क्या है, जो आपका हिंदू मैरिज एक्ट है, ठीक है, उस हिंदू मैरिज एक्ट 1955 का, इसमें बताया गया कि जो ब्राइड है, मतलब जो दुल्हन होती है, जो लड़की होती है, इसके लिए एज एटलीस्ट कम से कम वो अठारह साल की हो, और जो मिनिमम एज है लड़के के लिए वो एटलीस्ट 21 ईयर ओल्ड हो, ठीक है। फिर स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 और जो prohibition of child marriage act 2006 का है, इसमें बताया गया है कि 18 साल इसमें भी एज किसकी, लड़के की हो, मतलब लड़की की हो, और 21 साल एज किसकी हो, मैन की हो। तो ये भी दोनों में एज तो सेम दी हुई है, बट आपको ये भी याद रखना कि कौन-कौन से एक्ट रिलेट करते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना, और कब कब के हैं ये भी पूछ लिया जाता है। तो Hindu marriage act 1955, special marriage act 1954 उससे एक साल पहले का, और prohibition of child marriage act ये 2006 का है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Next question is the global gender gap report is release by which of the following institution. तो अभी किस इंस्टीट्यूशन के द्वारा ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट को पब्लिश किया गया है? ऑप्शन है World Economic Forum, option B UNESCO, option D World Bank, option D W T O, जिसको वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं। तो वीडियो को पॉज करिए, बताइए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए है, मतलब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा अभी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2020 पब्लिश की गई है, जिसमें जो हमारी रैंक है वो 112 है। याद रखना है कितनी रैंक है, 112 है। यहाँ पे आप देख लीजिए ग्लोबल जेंडर गैप जो इंडेक्स है 2020, इसमें इंडिया की रैंक है 112। कितनी कंट्री में, 153 कंट्री में। तो हमने काफ़ी ज़्यादा नीचे से ही टॉप किया है, ठीक है, ये आप बोल सकते हैं। और जो चाइना है, जो हमारा काउंटर पार्ट है, इसने कितनी, इसकी तो हमसे भी बेटर है, 106, जहाँ पे इतना ज़्यादा मतलब डेमोक्रेसी के नाम पे कुछ भी नहीं है, फिर भी वहाँ पे 106 रैंक देखने को मिल रही है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है ये पब्लिश की गई है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, ये 2006 से इस रिपोर्ट को पब्लिश कर रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अंदर जो मेजर लिए जाते हैं gender based gaps in access to resources and opportunities in countries rather than the actual levels of the available resources and opportunities in those countries. इसका मतलब ये है कि इसके अंदर ये देखा जाता है कि आपकी कंट्री में जो अपॉर्चुनिटी है और जो एक्सेस है रिसोर्सेज तक पहुंचने के लिए लोगों की, वो कितनी बेटर है, जबकि जो एक्चुअल लेवल्स हैं अवेलेबल रिसोर्सेज और अपॉर्चुनिटी का इन दोज कंट्रीज, ठीक है, इन कंट्री के अंदर, मतलब आपकी कंट्री के अंदर जो अपॉर्चुनिटी है, जो लोगों के पास सुविधा है, वो क्या उनके पास तक पहुँच पा रही कि नहीं पहुँच पा रही, ये देखना उनका इस रिपोर्ट का काम रहता है, ठीक है। तो ये याद रखना है। और आज के लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है which of the following is or are part of the doctrine of proportionality for judicial review. तो जुडिशियल रिव्यू के लिए अभी डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी का उपयोग किया गया था, तो आपको बताना है कि इसके रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है the action must be sanction by law, कि इसमें जो एक्शन होना चाहिए वो सैंक्शन किया जाता है लॉ के द्वारा। सेकेंड है the proposed action must be necessary in a democratic society for a legitimate aim. तो एक लेजिटिमेट एम के लिए जो एक्शन इसमें प्रपोज किया जाता है वो नेसेसरी होना चाहिए डेमोक्रेटिक सोसाइटी के लिए। थर्ड है the extent of such interference must be proportionate to the need for such interference, ठीक है। तो इसका जो एक्सटेंट है, मतलब इसकी जो पहुंच है जो इंटरफेरेंस की, वो प्रोपोर्शनेट होनी चाहिए किसके लिए, जो नीड है फॉर सच इंटरफेरेंस, जहाँ पे इसकी ज़रूरत है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? फर्स्ट है option A one and two, option B two and three, option C one and three and option D all of the above. Video को पॉज करिए एंड बताइए, फिर इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर डी है, मतलब जो एक्शन है ये सैंक्शन बाय लॉ के द्वारा ही प्रोपोर्शनेट किया जाता है। ऑप्शन जो बी है कि इसमें जो नेसेसरी एक्शन लिया जाता है ताकि लेजिटिमेट एम के लिए प्रोवाइड करा जा सके डेमोक्रेटिक सोसाइटी को। ऑप्शन जो सी है कि इसके अंदर इसकी जो एक्सटेंट है, जो सच इंटरफेरेंस है, ये मस्ट बी प्रोपोर्शनेट होना चाहिए ताकि जो नीड है फॉर सच इंटरफेरेंस, इस तरीके की इंटरफेरेंस की, वो पूरी हो सके। इसलिए जो इसके राइट आंसर हो जाता है ये ऑप्शन डी हो जाता है। ये आपको याद रखना है। अभी रिसेंटली इन द नाइन जज बेंच judgement of the Supreme Court, कि जो सुप्रीम कोर्ट इन जस्टिस के लिए जो K S Puttaswamy versus Union of India था, उसके अंदर जो कोर्ट ने अपहेल्ड कर दिया जो privacy as a fundamental right, proportionality can be ascertained on the basis of the following, ठीक है। तो उसमें जो Union K S Puttaswamy versus Union of India था, इसके तहत जो नाइन बैच की जो जज की बेंच बैठी गई थी, उन्होंने बता दिया था कि प्राइवेसी क्या है, एक फंडामेंटल राइट है जो प्रोपोर्शनैलिटी जिसके अंदर देखी जाएगी, जिसके अंदर जो एक्शन है वो सैंक्शन बाय लॉ के द्वारा लिया जाएगा। जो प्रपोज एक्शन है ये नेसेसरी होगा डेमोक्रेटिक सोसाइटी के लिए ताकि लेजिटिमेट एम को प्रोवाइड करा सके, और जो इसका एक्सटेंट है वो इसी तरीके के लॉ के लिए हो सके, और जो there must be procedural guarantee against abuse of such interference, अगर इस तरीके का इंटरफेरेंस किसी की प्राइवेसी पे होता है तो वहाँ पे एक्शन को लिया जा सकता है, ठीक है। तो ये आज के टेन इंपॉर्टेंट current affairs थे। आई होप आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, और कोई भी दिक्कत हो तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बता दीजिएगा और मैं नेक्स्ट वीडियो में उन डाउट को आपके दूर कर दूंगा, ठीक है। और अपना स्कोर, जितना भी आपका स्कोर आया हो, चाहे जीरो भी आया हो, फिर भी आप कमेंट में लिख दीजिएगा, इससे आपको ये समझ में आएगा कि आज आपको कुछ नया सीखने को यहाँ से मिला है, ठीक है। और अगर आपका छः से ऊपर स्कोर आता है तो काफ़ी अच्छी बात है, आप कॉन्जिक्यूटिवली अगर मैनर पे यहीं पे फॉल कर रहे हैं तो फिर आपकी चांसेस काफ़ी अच्छे हैं कि आप एग्ज़ाम को क्रॉस कर जाएंगे, ठीक है। Okay friends, thank you for watching, have a good day.